हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं निहारिका फिर से एक बार आप सब बच्चों का स्वागत करती हूँ आपके अपने Master 30 Batch के इस लेक्चर में। और मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बहुत बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, खूब बढ़िया से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों, जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं, हम लोग हमारे Master 30 के लेक्चर नंबर 7 की ओर बढ़ चुके हैं और लेक्चर नंबर 7 होने वाला है बच्चे आप लोगों की integrated grammar सीरीज के ऊपर। अब आप लोगों ने इससे पहले अगर समरी लेक्चर देखा होगा तो समरी लेक्चर बच्चे अभी आप लोगों को रिसेंटली जो मिला है उससे एक पहले हम लोगों ने integrated grammar का ही एक सेशन किया था, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि grammar के किस तरीके के सवाल आपके पेपर में आपसे पूछे जा सकते हैं। और उन grammar के सवालों को देखते हुए हमने ये भी देखा था कि उन तरीके के सवालों को हमें कैसे सॉल्व करना है। तो बच्चे समरी लेक्चर में भी हमने कुछ डिफरेंट टाइप ऑफ सवाल देखे और आज के लेक्चर में हम लोग बेसिकली फोकस करने वाले हैं हमारे 1 मार्कर एमसीक्यू क्वेश्चंस को। And as the series suggest बच्चे ये 30 क्वेश्चंस होने वाले हैं। ये हम लोग कुछ 30 क्वेश्चंस करने वाले हैं हमारी क्लास में, 30 एमसीक्यूज करने वाले हैं आज की क्लास में अलग-अलग टॉपिक्स में से। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर नंबर 7, जिसमें हम लोग करेंगे कुछ बहुत बढ़िया से खूबसूरत से क्वेश्चंस को हमारी आज के लेक्चर की सीरीज में। तो बच्चे आज कौन से कौन से टॉपिक्स पर आपको सवाल देखने को मिलेंगे? तो बच्चे आज की क्लास में आपको रिपोर्टेड स्पीच पर सवाल देखने को मिलेंगे, टेंसेस पर सवाल मिलेंगे, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट पर सवाल मिलेंगे, मॉडल्स पर सवाल मिलेंगे, डिटर्मिनर्स पर सवाल मिलेंगे। अब बच्चे अगर मैं बात करूं आप लोगों के लेक्चर सीरीज में, तो लेक्चर सीरीज जो आप लोगों का उड़ान हिंदी चल रहा है वहां पर सिर्फ एक ये टॉपिक बचता है, उसके अलावा ये सारे टॉपिक्स बच्चे हम लोग हमारी उड़ान सीरीज में कर चुके हैं, है ना। समरी सीरीज में भी मैंने आपको बहुत सारी चीजें tenses, subject verb agreement, determiners के बारे में बता दी थी। आज सिर्फ एक रिपोर्टेड स्पीच ऐसा टॉपिक होने वाला है बच्चों जिसमें हम थोड़ी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। मैं आपको कुछ टेक्निकलिटी समझाऊंगी, कुछ बातें समझाऊंगी जो आप लोगों को एक बेटर आंसर को लिखने में हेल्प करने वाली हैं। तो विदाउट एनी फर्दर अडू बच्चों आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपकी स्क्रीन पर पहला सवाल। अब पहला सवाल ही बच्चे रिपोर्टेड स्पीच में से दिया गया है और इस सवाल का एक रीजन है कि आप लोगों को पहला ही सवाल रिपोर्टेड स्पीच में से दिया गया है ताकि मैं आप लोगों को सिखा सकूं कि रिपोर्टेड स्पीच में आप लोगों को क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना होता है। बच्चे जब भी आप कोई रिपोर्टेड स्पीच का सवाल सॉल्व करते हैं तो आप लोगों को याद रखना है ये इन्वर्टेड कॉमास चेंज हो जाते हैं सेड that के अंदर जब आप एक डिक्लेरेटिव सेंटेंस की बात करते हो। यहाँ पर ये मे चेंज हो जाएगा बच्चे आप लोगों के माइट में, लीव रहेगा लीव में, टुमारो बच्चे वापस से चेंज होता है, टुमारो चेंज हो जाएगा आपका द डे आफ्टर या द फॉलोइंग डे। किसमें बदलेगा? द डे आफ्टर में, या फिर आप इसे बदलोगे द फॉलोइंग डे में। अब ये सारी की सारी चीजें आपको जहां पर मिल जाती हैं वही आपके क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा।
हमें देखना है नैन्सी सेड, अब ये इन्वर्टेड कॉमास हटके लग जाएगा दैट। अब जहां जहां पर दैट है उन ऑप्शंस को आपको काउंट करना है। यहाँ पर इफ है, इन्फॉर्म्ड है, ये ऑप्शन नहीं हो सकते, यानी पहले दो ऑप्शन में से ही कोई ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। पहला ऑप्शन देखो आई मे, अब यहाँ पर बच्चे वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पर ये आई कि कौन बोल रहा है, नैन्सी बोल रही है, तो ये शी में चेंज हो जाएगा, तो she might, ठीक है, शी दोनों में है, माइट दोनों में है, लीव दोनों में है। यहाँ लिखा है टुमारो, टुमारो नहीं होना चाहिए, द नेक्स्ट डे होना चाहिए। यानी सारी के सारी स्टेटमेंट्स कहाँ पर मैच करती हैं, स्टेटमेंट नंबर वन में मैच करती हैं, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगर आपको ये चीज पहचाननी आती है कि रिपोर्टेड स्पीच में किस चीज को किस में चेंज करना है, ये चेंजेस भी मैंने आप लोगों को साइड में यहाँ लिख दिए हैं। ये थर्ड पर्सन पास्ट टेंस में, ठीक है, थर्ड पर्सन और यहाँ पर बच्चे पास्ट टेंस, ये दोनों चीजें होनी बहुत जरूरी है। जब सेंटेंस में ये दोनों चीजें हो जाती हैं तो आपका आंसर सही हो जाता है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का correct answer option number A है। अगला सवाल आता है बच्चे सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट में से सवाल आता है a large number of soldiers dash died for the country. अब हम लोगों ने सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट किया था तो हमें पता है कि जब ये लिखा होता है a large number of soldiers, soldiers मतलब काउंटेबल नाउन, ठीक है, ये आपके क्या है, ये आपके काउंटेबल नाउन है। और जब लगता है बच्चे a number of countable noun के साथ तो ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है बच्चे आप लोगों का प्लूरल सब्जेक्ट, कि बहुत सारे अनेक सोल्जर्स ने अपने देश के लिए जान दे दी। अब सोल्जर्स कैसे हैं बच्चे, ये प्लूरल सब्जेक्ट है, प्लूरल के साथ आप लोग क्या लगाओगे, आप लगाओगे third, oh sorry plural helping verb. तो यहाँ पर क्या लगेगा, यहाँ पर लगेगा have died for the country. आप लोग हैज नहीं लगा सकते क्योंकि वो सिंगुलर हो जाएगा, इज नहीं लगा सकते क्योंकि वो सिंगुलर हो जाएगा, आर नहीं लगा सकते बच्चों, आर डाइड नहीं होता है, तो हमारा आंसर होगा have died for the country. Option number D आपके क्वेश्चन का सही जवाब है, ठीक है। आई होप यहां तक आप सब बच्चों को समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं बच्चे हमारे तीसरे सवाल की तरफ। Integrated grammar का सेशन है, बहुत छोटी छोटी चीजें मैं आपको सेंटेंसेस में बताती चलूंगी। बहुत लंबा ये सेशन बच्चे ऑब्वियसली आप लोगों को पता है कि नहीं होने वाला है, बिकॉज हमें कुछ गिनती के थर्टी सिर्फ grammar questions करने हैं। बहुत लंबा सेशन नहीं होगा, छोटा सा ब्रीफ सेशन होगा। बहुत सारी चीजें मैं उम्मीद कर रही हूँ कि इस सेशन के बाद आप लोगों को grammar के रिगार्डिंग समझ में आ जाएंगी। सवाल है gambling dash ruined many career. Gambling बच्चे क्या होता है, गैम्बलिंग होता है सट्टा लगाना, ठीक है। वो कहते हैं सट्टा लगाने से बहुत सारे लोगों की जो जिंदगियां हैं, करियर है, वो उजड़ गए हैं। इज रुइंड मेनी करियर्स नहीं हो सकता, वॉज रुइंड नहीं हो सकता, प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है बच्चे। गैम्बलिंग ने बहुत सारे लोगों की जिंदगी बर्बाद कर दी है। ये क्या है, ये एक जनरल स्टेटमेंट है। General statement simple present tense में होती है।
तो यहाँ पर क्या जाएगा? हैज जाएगा, गैम्बलिंग हैज, क्योंकि गैम्बलिंग सट्टा लगाना ये सिंगुलर सब्जेक्ट है बच्चे, ये डबल ट्रबल का सवाल था, इसमें टेंस भी पहचानना है और आपको सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट भी लगाना है। ये क्या है? ये सिंगुलर सब्जेक्ट है आपके सेंटेंस में, तो आंसर बनेगा gambling has ruined many career. Option number C आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। ठीक है, मैं उम्मीद करती हूँ ये सवाल भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगला सवाल वापस से रिपोर्टेड स्पीच का, आप लोग पॉज करके स्टेटमेंट को देख सकते हैं। सवाल आता है the salesman said are you interested in the scheme. अब ये वाले जो सवाल है ना बच्चे, पहली चीज ये आते हैं आपकी क्वेश्चन कैटेगरी से। कौन सी कैटेगरी से? ये आते हैं आपके क्वेश्चंस की कैटेगरी से। दूसरा बच्चे इसमें ये यस या नो वाला सवाल है, इसका आंसर आप यस या नो में दे सकते हो कि आप इस स्कीम में इंटरेस्टेड हो या नहीं हो। तो यहाँ पर बच्चे जो आपके इन्वर्टेड कॉमा चेंज होंगे वो इफ या वेदर में चेंज हो जाएँगे, और आपके सब्जेक्ट की जगह और जो आपके वर्ब की जगह है वो इंटरचेंज हो जाएगी। थर्ड पर्सन में आप इसको ले जाएँगे, ही शी के अंदर चला जाएगा और पास्ट टेंस भी आ जाएगा। यानी स्टेटमेंट बनेगी द सेल्समैन सेड की जगह हो जाएगा asked if are you he was interested in the scheme. आपको यही ढूंढना है स्टेटमेंट में। द स्टेटमेंट सेड दैट, तो बेटा जहाँ पर भी सेड लिखा है वो काट दो, बिकॉज यहाँ पर आस्क लिखा जाएगा। Asks if I am interested, नहीं प्रेजेंट में नहीं आ जाता। Asked me if I was interested या if he was interested in the scheme, तो बच्चे ऑप्शन नंबर डी, उसने मुझे पूछा है ना आर यू इंटरेस्टेड, तो यहाँ पर ही नहीं होगा, यहाँ पर होगा मी, इफ आई वॉज, कि मैं इंटरेस्टेड हूँ इस स्कीम में या नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। आप लोगों को बच्चे पहचानना सीखना पड़ेगा कि आप लोगों को कैसी स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं और उन स्टेटमेंट्स के करेक्ट आंसर को आपको कैसे चुनना है। Was just having a sip of water because पानी बहुत जरूरी है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। Dash raining since morning when you rang me up. तो हमने बोला कि ये बारिश तब से चल रही है, सिंस मॉर्निंग। बच्चे सिंस हमने कहाँ किया था? सिंस हमने किया था प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के अंदर, है ना। हमने कहाँ किया था? हमने किया था प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के अंदर कि कोई भी ऐसी चीज जो पहले शुरू हुई लेकिन अभी तक चलती आ रही है उसको आप प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में डालोगे। तो क्या है? It dash raining since morning when you rang me up. बारिश तब से हो रही है जब से तुमने मुझे कॉल किया था। तो हैड बीन तो बेटा पास्ट में हो जाएगा, ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता।
Have been नहीं हो सकता बिकॉज़ सब्जेक्ट सिंगुलर है। वॉज रेनिंग करोगे तो वो आपका पास्ट, वो आपका पास्ट कॉन्टिन्यूअस में जाएगा, ये आपको कॉन्टिन्यूटी नहीं बताएगा कि वो एक्शन अभी भी हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसीलिए करेक्ट आंसर बच्चे ऑप्शन नंबर बी है, इट हैज बीन रेनिंग। बारिश तब से हो रही है जब से तुमने मुझे कॉल किया था और उसके बाद अभी तक बारिश बंद नहीं हुई है। ठीक है, आई होप यहाँ तक आप सब लोगों को क्लियर होगा। अगला सवाल वापस से बच्चे रिपोर्टेड स्पीच में से आता है। इस बारी आप लोगों को अपना आंसर को कुछ सोचना है, मैं ज्यादा आंसर नहीं बताऊंगी, आप लोग टाइम लीजिए और अपनी स्टेटमेंट को सोचिए, तब तक हम हिंट देखते हैं। Alas it can't be, it can't be this bad. अब यहां पर बच्चे ये जो अलास वाला पॉइंट है ये बताता है कि ये सेंटेंस कैसा आया। इस बार जो सेंटेंस आया है वो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस आया है। कैसा आया है? एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस आया है। और बच्चे ये है सैड वाला। उसने बड़ा, उसने बोला कि यार ये इतना बुरा तो नहीं हो सकता, यानी वो इस चीज में सैडली बोल रहा है, यानी वो सॉरो के साथ क्या कर रहा है, वो एक्सक्लेम्ड दैट आएगा। यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा किससे बदल जाएंगे? एक्सक्लेम्ड दैट से बदल जाएंगे। तो आइए ऑप्शन देखते हैं। He exclaimed with sorrow that it couldn't be that bad. उसने बड़ा दुख के साथ बोला कि चीजें इतनी बुरी नहीं हो सकती थी। He grieved that it couldn't be bad. लेकिन बच्चे क्योंकि यहाँ पर एक्सक्लेमेशन साइन है तो ये एक्सक्लेम्ड तो वर्ड आना ही चाहिए। और उसने कैसे एक्सक्लेम किया? दुख के साथ, इन्वर्टेड कॉमा हट के दैट, और यहाँ पर इट कांट बी, इट को चेंज किया उसने दैट में, कैन को चेंज किया उसने कुड में, दिस बैड को भी दैट बैड कर दिया। यानी सारी चीजें ए ऑप्शन में मैच करती हैं। इट का दैट हो गया, कैन का कुडंट हो गया, पास्ट टेंस में ले गए, दिस का दैट हो गया। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला सवाल देखेंगे। Our servant dash us two week ago. हमारा सर्वेंट हमें कब छोड़कर गया? दो हफ्ते पहले छोड़कर गया। पास्ट टेंस की बात हो गई तो कौन सा चूज करेंगे? लीव, लीव्स इज लीविंग या लेफ्ट। तो बच्चे यहाँ पर पास्ट टेंस दिखाता है आपका option number T, option number D आपका V two, option number D आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। Our servant left us two weeks ago, option number D आपके क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और ये बच्चे एक डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, इसके अंदर आप अपनी नॉर्मल एक स्टेटमेंट पास कर रहे हो। ठीक है, आइए बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल कहता है मॉडल्स में से you dash speak in the library. वो कहते हैं कि लाइब्रेरी में क्या करना चाहिए, must not, dare not, need not या कुड नॉट। जब बच्चे आप लाइब्रेरी में जाते हैं तो लाइब्रेरी में जाकर आपको बोलना नहीं चाहिए, तो आपके लिए कंपल्शन हो जाती है। आपके लिए क्या हो जाती है? आपके लिए कंपल्शन हो जाती है कि आपको नहीं बोलना है। ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा, क्योंकि अगर आपने ये चीज नहीं मानी देन You have to face, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे, आपको उस चीज का खामियाजा भुगतना पड़ता, पड़ना हो सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। I hope यहाँ तक आप सब बच्चों को ये बात क्लियर हो गई होगी कि यहाँ पर मस्ट नॉट क्यों लगा है। डेयर नॉट नहीं लगा सकते, नीड नॉट जरूरत तो नहीं है बच्चे, और could not आप बोल नहीं सकते, नहीं आपको नहीं बोलना है, ये जरूरी बात है कि लाइब्रेरी में हो तो नहीं बोलना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए ही आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला सवाल देखते हैं। विदुषी सेड, ओके इसके ऑप्शंस गलत हैं, चलो इसको हम लोग खुद सॉल्व करते हैं, इसको हम लोग खुद सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन है, Vidushi said we went for a summer trip. यहाँ पर आपने क्या देखा, यहाँ पर आपने देखा ये सेंटेंस है और इसे हमें खुद चेंज करना है। तो मैं आपको क्या करती हूँ, मैं आपको इसके हिंट देती हूँ। यहाँ पर बच्चे इन्वर्टेड कॉमा आप लोगों को पता है दैट में चेंज हो रहे हैं। यहाँ पर पर्सन आप लोगों को थर्ड पर्सन में लेकर जाना है, ठीक है, आप लोगों को थर्ड पर्सन में लेकर जाना है। और उसी के साथ आप लोगों का जो टेंस है बच्चे, वो इस टेंस में ये सिंपल पास्ट है। सिंपल पास्ट से आप लोगों को टेंस चेंज करना होता है पास्ट परफेक्ट के अंदर। तो आप लोगों को इस स्टेटमेंट को चेंज करना है, करिए चेंज करो इस स्टेटमेंट को। स्टेटमेंट है Vidushi said we went for a summer trip. तो आप लोग कैसे करोगे, इसमें आएगा विदुषी सेड that. कैसे आएगा, विदुषी सेड, इन्वर्टेड कॉमा हट के लग जाएगा that, we की जगह क्या लग जाएगा दे, वेंट यानी सिंपल पास्ट, किसमें चेंज करना है, पास्ट परफेक्ट में, क्या बन जाएगा हैड गॉन, किसके लिए, for a summer trip, for a summer trip, for a summer trip. ये आप लोगों का आंसर बनना चाहिए। अगर आप लोगों ने ये सेंटेंस को ऐसे ही बनाया है तो वेरी गुड, आप लोगों को पूरे नंबर मिलेंगे। अगला सवाल देखते हैं बच्चे आप लोगों की स्क्रीन पर, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट में से, neither you nor your sister should dash to them. अब यहाँ पर बच्चे देखो दिमाग लगाओ शुड का, यहाँ पर से दिमाग लगाना है शुड का, सिर्फ इसी चीज पर ध्यान देना। अगर आपने करा है मेरे साथ S S R, second subject rule, कि जब भी आपको नीदर नॉर का केस मिलता है तो हमेशा सेकंड सब्जेक्ट को देखना चाहिए, यानी नॉर के बाद वाले सब्जेक्ट को देखना चाहिए। वो क्या है, your sister, यानी सिंगुलर सब्जेक्ट। तो वर्ब जो आएगा वो वी फाइव में आएगा। वी फाइव का मतलब है वर्ब में एस या ई एस लगेगा। लेकिन यहाँ पर देखो बच्चे क्या दे दिया, शुड, और हमने थोड़े दिन पहले ही करा है कि जब भी सेंटेंस में मॉडल दिया जाता है तो मॉडल के बाद जो वर्ब आता है वो हमेशा वी वन में आता है, वी फाइव में नहीं आता। Should not talk हो जाएगा।
Option number A आपके क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। तो सेंटेंस क्या बनेगा? Neither you nor your sister should talk to them. क्यों? क्योंकि यहाँ पर बच्चे शुड क्या है? शुड आपका मॉडल है, मॉडल के साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है। उस केस के अंदर आपका सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट काम नहीं आएगा, मॉडल्स काम आएंगे। ये डबल ट्रबल का सवाल था, यानी इसके अंदर आपके दो लॉजिक्स लगते थे, मॉडल का भी और सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट का भी। तो अगर आपको ऐसा केस आ जाए कि मैम कौन सा दिमाग लगाएं, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट के हिसाब से चले या मॉडल के हिसाब से चले, तो बच्चे ग्रामेटिकली जिस चीज से आपका स्टेटमेंट ठीक हो जाएगा आप उस स्टेटमेंट के साथ चलें। और ग्रामेटिकली यहाँ पे किससे स्टेटमेंट ठीक होती है, वो स्टेटमेंट ठीक होती है आप लोगों की सब्जेक्ट सॉरी मॉडल से, तो इसीलिए हम लोग आंसर मॉडल के हिसाब से ही लेंगे। अगला सवाल, my mother dash up early in the morning. अब मेरी मम्मी जो है वो हर दिन सुबह जल्दी उठ जाती हैं, तो ये किस चीज का सवाल हो गया भैया? ये सिंपल प्रेजेंट टेंस का सवाल हो गया। सिंपल प्रेजेंट टेंस में अब देखो बात किसकी हो रही है, मदर की हो रही है। मदर कितनी? एक, सिंगुलर सब्जेक्ट, इसके साथ क्या लगेगा? वी फाइव। वी फाइव का मतलब होता है वर्ब प्लस एस या ई एस, यानी my mother gets up. Option number B मेरे क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा कि my mother gets up early in the morning. और ये क्या है? ये उनका हैबिचुअल एक्शन है। ये क्यों आया इसके अंदर? क्योंकि ये मम्मी का हैबिचुअल एक्शन है कि मम्मी हर दिन सुबह जल्दी उठ जाती हैं। ऑप्शन नंबर बी आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। ठीक है, मैं उम्मीद कर रही हूँ कि यहाँ तक जो बच्चे मेरे साथ सवाल कर रहे हैं, जिन्होंने सारी चीजें मेरे साथ तमीज से पढ़ी हैं, आप सब लोग इन क्वेश्चंस का सही जवाब निकाल पा रहे हैं और आप लोगों के करेक्ट आंसर्स भी आ रहे हैं। अगला सवाल बच्चे आप लोगों की स्क्रीन पर, हम लोग कौन से नंबर ऑफ क्वेश्चन पे हैं अभी एक बार देखते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, बारहवें सवाल के ऊपर अब हम हैं। बारहवां सवाल कहता है बच्चे आप लोगों का reported speech, Rajan said, Ranjan said you can not park here. तो रंजन बच्चे यहाँ पर क्या कर रहा है? रंजन यहाँ पर पहली बात तो ऑर्डर दे रहा है कि गाड़ी को यहाँ पर मत, you know, park मत करो, या आप कह सकते हो कि वो यहाँ पर आपको पार्क करने को मना कर रहा है, यानी वो क्लियरली आपको फॉरबेड कर रहा है, वो आपको dis, he is not allowing you to do that. ठीक है, तो you can not park here. Rajan said that I may not, अब आप can not को मे तो कर नहीं सकते, ये नहीं होगा। Said to me that I was unable to park there, उसने बोला कि मैं वहां पार्क नहीं कर पाया, ये तो स्टेटमेंट ही नहीं थी। एक्सक्लेम, बेटा कहीं पे आपको, अच्छा you can not park here, यहाँ पर मुझे एक्सक्लेमेशन मार्क दिख रहा है। Exclaim that I couldn't park there, ठीक है, ये मुझे लग रहा है forbade me to park there, तो क्या होगा? Rajan said you can not park there.
तो क्या लेके जा सकते हैं हम लोग? हमें ऑलमोस्ट दो ऑप्शन सही लग रहे हैं, लेकिन क्योंकि यहाँ पर बच्चे एक्सक्लेमेशन मार्क दिया हुआ है तो इसीलिए आप एक्सक्लेमेशन वाले ऑप्शन के साथ ही जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। रंजन एक्सक्लेम्ड, ये स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, इसके नाम की स्पेलिंग हम लोग ठीक कर लेते हैं, इसके चक्कर में हमारा आंसर गलत नहीं होगा। Ranjan exclaimed that I couldn't park there, कि मैं वहां पर पार्क नहीं कर सकता। क्योंकि यू ही दिया हुआ है तो प्रॉबेबली ये आई में ही बदलेगा, क्योंकि मेरे बारे में ही बात हो रही है। ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का सही जवाब था। अगला सवाल आता है बच्चे डिटर्मिनर्स में से, dash people were injured that night. Question है several people, much people, little people या इनफ पीपल। तो बच्चे वो कहते हैं कि बहुत सारे लोग या अनेक लोग उस दिन घायल हो गए थे। यहाँ पर क्योंकि बच्चे आपको नंबर अनक्लियर है, यहाँ पर आपको क्योंकि नंबर अनक्लियर है कि कितने लोग इंजर हुए थे, लेकिन हम मान सकते हैं कि बहुत सारे लोग इंजर हुए होंगे, इसीलिए यहाँ पर हम सेवरल लेकर चल रहे हैं। मच पीपल अनकाउंटेबल के लिए लगता है, अनकाउंटेबल या नहीं है। लिटिल पीपल हो नहीं सकते। इनफ पीपल, बेटा कहते हैं कि इनफ पीपल वर इंजर्ड, तो ये सुनने में गलत लगता है क्योंकि ये भी अनकाउंटेबल के लिए यूज किया जाता है। तो several people were injured that year, क्योंकि ये काउंटेबल हो जाता है कि अनेक लोगों को उस रात को चोट लगी थी। ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ठीक है, समझ में आया। अगला सवाल देखेंगे। A pair of socks dash been missing from my wardrobe. मैंने आप लोगों को सिखाया था कि जब भी बच्चे अ पेयर, जब तक सिर्फ सॉक्स लिखी हुई है तब तक ये प्लूरल माना जाता है, लेकिन जब इसे अ पेयर के साथ जोड़ दिया जाए तो ये पूरा सब्जेक्ट क्या हो जाता है, ये पूरा सब्जेक्ट सिंगुलर हो जाता है। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब ही आएगा, वो हमारे पास हैज है क्योंकि यहाँ पर बीन लिखा है, बीन से पहले हैज ही आता है। ऑप्शन नंबर बी क्वेश्चन का सही आंसर बन जाता है। तो क्या बना, a pair of socks has been missing from my wardrobe. इसका मतलब ये हुआ कि मेरी अलमारी में से मेरी सॉक्स का एक पेयर गायब है। ठीक है, समझ में आया। ऑप्शन नंबर बी आपके क्वेश्चन का सही जवाब था। अगला सवाल, the movie dash started when I reached the cinema hall. वो कहते हैं कि मूवी ऑलरेडी शुरू हो चुकी थी जब मैं हॉल पहुंचा। तो बच्चे ऐसे वाले केस के अंदर जब आप आते हो तो पहला होने वाला इंसिडेंट हमेशा पास्ट परफेक्ट में दिया जाता है और सेकंड होने वाला इंसिडेंट हमेशा सिंपल पास्ट में दिया जाता है। यानी इसका मतलब है कि जब तक मैं मूवी थिएटर पहुंचा तब तक मूवी ऑलरेडी शुरू हो चुकी थी। यानी यहाँ पर we to आ चुका है, मुझे यहाँ पर we three लगाना है, मुझे पास्ट परफेक्ट लगाना है, उसके लिए मैं हैड लगा दूंगी। तो क्या बन जाएगा, the movie had started when I reached the cinema hall, कि जब तक मैं सिनेमा हॉल पहुंचा मूवी ऑलरेडी शुरू हो चुकी थी। ठीक है, आई होप यहाँ तक आप सब बच्चों को क्लियर हो गया होगा। करेक्ट आंसर्स डालना, गलत आंसर मत डालना, गलत आंसर डालोगे तो नंबर कटवा लोगे। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। अगला सवाल देखते हैं। आई हैव डैश रिलेटिव्स, मेरे बहुत सारे रिलेटिव्स हैं। मच रिलेटिव्स नहीं होगा बच्चे, क्योंकि अनकाउंटेबल है, नहीं हो सकते। मोर रिलेटिव्स, किसी चीज से नो कंपैरिजन इन सेंटेंस, यहाँ पर बेटा कोई कंपैरिजन नहीं हो रहा है। आई हैव ऑल रिलेटिव्स, मेरे पास सारे रिलेटिव्स हैं, ऐसा नहीं हो सकता। आई हैव मेनी रिलेटिव्स, मेरे पास बहुत सारे रिलेटिव्स हैं। ठीक है, I have many relatives, option number D आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। ठीक है, आई होप यहाँ तक आप सब लोगों को कहानी समझ में आ गई होगी। फाइनली बच्चे हम लोग बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अब हमारे पास गिनती के कुछ दस सवाल से बारह सवाल रह गए होंगे, जहाँ तक मुझे लग रहा है। हम लोग अट्ठारहवें सवाल के ऊपर तो हैं ही, ऐसे मेरी गिनती मुझे बता रही है। बाकी देखते हैं। Public speaking dash a skill, public speaking क्या है? ये एक स्किल है। अब बच्चे ये ए, एक ही स्किल है, ठीक है, अ स्किल। ये अ क्या दिखाता है? अ दिखाता है कि यहाँ पर जिस चीज के बारे में हम बात कर रहे हैं वो सिंगुलर है। तो क्या होगा? Public speaking is a skill. क्या होगा? Public speaking is a skill. Public speaking बोलने में अपने आप में एक स्किल है। ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही आंसर माना जाएगा। अगला ऑप्शन, अगला सवाल देखते हैं। You can pick dash of the two. आप क्या कर सकते हो? आप इन दोनों में से कुछ एक को चूज कर सकते हो। बच्चे जब दो में से चॉइस आती है ना, whenever you have a choice between two, a choice between two, either लगता है दो के चॉइस में, तो you can pick either of the two. Many of the two नहीं हो सकता, मोर ऑफ द टू नहीं हो सकता, आइदर ऑफ द टू होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल है she dash visit her grandparent house during holidays. ये क्लास में अभी हमने सवाल किया हुआ है कि हो सकता है कि वो अपने ग्रैंड पेरेंट्स के हाउस को विजिट करेगी हॉलीडेज में। यहाँ पर उस चीज के चांसेस के बारे में बात की जा रही है और बेटा चांसेस के लिए माइट लगता है, जो दिखाता है कि उस चीज के होने के चांसेस भले ही कम हो लेकिन हैं, चांसेस हैं। Option number D, she might visit her grandparents house during holidays. Option number D आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला सवाल, by next Monday he dash staying at my uncle's house for three weeks. यानी वो कहते हैं अगले मंडे आने तक। पहली बात तो यहाँ पर ऑलरेडी फ्यूचर के बारे में बात की जा रही है। डैश स्टेइंग, देखो बच्चा आईएनजी भी लग गया है, यानी किसकी बात हो रही है? ये फ्यूचर परफेक्ट।
कॉन्टिन्यूअस कि वो कहते हैं कि उसको क्यों, क्योंकि वो देखो फॉर थ्री वीक्स, तीन हफ्ते हो चुके होंगे अगले मंडे तक उसको, यानी कॉन्टिन्यूअस और परफेक्ट एक्शन कंप्लीट भी हो गया, तो क्या होगा, by next Monday he will have been staying at my uncle's house for three weeks. Option number C, क्योंकि यहाँ पर विल भी है, हैव भी है और बीन भी है, यानी आपके पास परफेक्ट भी है, कॉन्टिन्यूअस भी है और फ्यूचर भी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, विल हैव बीन स्टेइंग लिख लेना। ठीक है, अगला सवाल देखेंगे। The audience dash settle before the doors are closed. The audience must settle, दरवाजा बंद होने से पहले ऑडियंस को बैठ जाना चाहिए। मस्ट आएगा, कैन नहीं हो सकता, मस्ट आएगा कि ऑडियंस को बैठ जाना चाहिए इससे पहले कि दरवाजे बंद हो जाएं। अगला सवाल, she said bring me a glass of water please. अब बच्चे देखो जहां पर भी प्लीज आ जाता है आप लोगों को पता लग जाता है कि वहां पर रिक्वेस्ट की जा रही है। ठीक है, तो अब आप देख लो इसमें रिक्वेस्ट वर्ड ढूंढ लो, क्लियर है, बहुत आसानी से दिख रहा है। Option number B, option number B, she requested me to bring a glass of water, आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला सवाल, all students dash obey the school regulations. अब सब बच्चों को स्कूल की रेगुलेशंस माननी चाहिए। वही बेटा देखो कंपल्शन वाली बात आ जाती है, स्कूल में अगर बच्चे रूल्स नहीं मानेंगे तो कौन मानेगा। कंपल्शन की बात आ गई, कंपल्शन की बात में आप लोग मस्ट का प्रयोग करते हो। All students must obey the school regulations, option number B आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला सवाल, कुछ आखिरी के कितने सवाल बच रहे हैं बच्चे हमारे पास? एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात सवाल। ट्वेंटी थर्ड सवाल on your screen. Dash you like to accompany us on tour tour. अब वो कहते हैं क्या आप हमें हमारी टूर पे अकम्पनी करना चाहोगे, क्या आप हमारे साथ टूर पर जाना चाहोगे? Should you like, would you like, will you like या शैल यू लाइक। तो बच्चे जब आप पूछते हो किसी से, जब आप किसी को क्वेश्चन करते हो, जब आप किसी से आप पूछते हो, जब आप उनसे परमिशन तो नहीं लेकिन आप उन्हें सवाल करते हो, ऑफर करते हो उन्हें कोई चीज, तो आप वहां पर वुड का यूज करते हो। ऑप्शन नंबर बी आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। Would you like to accompany on the tour, क्या आप हमारे साथ टूर पर जाना चाहेंगे? ऑप्शन नंबर बी आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। अगला सवाल, we should inform dash of them, हमें सबको बता देना चाहिए। ठीक है, many of them, every of them, few of them या ऑल ऑफ देम, तो हमें उन सबको बता देना चाहिए। ऑल ऑफ देम हमारे क्वेश्चन का सही ऑप्शन होगा। बेटा ये ऐसे ऑप्शंस हैं जो आपको देख के ही समझ में आ जाने चाहिए कि आपके क्वेश्चन में ये ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। क्लियर आंसर्स आप लोगों को मिल जाने चाहिए। अगला सवाल देखो, ओ dash I dash, oh, sorry, oh I dash have loved you, love to go with you all. वो कहते हैं मेरे को तुम्हारे साथ जाकर अच्छा लगता। I could have loved, I should have loved, I might have loved, I would have loved to go with all of you. तो हमने ऑफर दिया कि अरे यार मुझे तो आप लोगों के साथ जाकर बहुत अच्छा लगेगा। तो जब आप किसी भी चीज को बहुत पोलाइटली बोलते हो तो वहां पर आप वुड का यूज करते हो, ठीक है। ये आप अपना पोलाइट अग्रीमेंट दिखाते हो कि आप उस चीज से अग्री करते हो, तो ये आपका पोलाइट अग्रीमेंट है। ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही जवाब माना जाएगा। अगला, अगला सवाल देखेंगे। दैट वुमेन डैश वेजिटेबल, वो वुमेन सब्जियां बेचती है। वुमेन कैसी है भैया? वुमेन है सिंगुलर सब्जेक्ट। अब जब सेंटेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट दिया जा रहा है तो वर्ब लगेगा वी फाइव। वी फाइव का मतलब है वर्ब के साथ एस या ई एस लग जाएगा। और देख लो ऑप्शन नंबर सी में है। ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का सही जवाब है और आंसर में आएगा sells. That women sells vegetables, option number C, sorry हाँ ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का सही जवाब था। अगले आखिरी के दो सवाल बचे हमारे पास, तीन सवाल। With this you have lost dash chance that you had. अब बच्चे चांस कैसा होता है? चांस होता है छोटा सा, ठीक है। अब वो कहते हैं कि इसके साथ आपके पास जो चांस था वो भी खो गया। और बच्चे ये एक नेगेटिव स्टेटमेंट देखने में प्रतीत होती है कि आपके पास जो आखिरी मौका था वो भी आपने खो दिया है। तो बच्चे अ लिटल तो लगता है पॉजिटिव के साथ, द लिटिल का मतलब होता है जितना भी था वो सब, या फिर कहते हैं लिटिल चांस। अब यहां पर आपको ध्यान देना है बच्चे, वो कहते हैं कि विद दिस, इसी के साथ आपके पास जो बचा कुचा चांस था वो भी गया, यानी द लिटिल चांस कि जितना भी बचा था वो सब, ऑल दैट वाज लेफ्ट, वो कहते हैं जितना भी बचा था वो सारा का सारा चांस जो है वो चला गया। With this you have lost the little chance you had, जो बची कुची चांस थी वो भी पूरी की पूरी तुमने गवा दी। Is there dash at the door? Option है nobody, somebody, someone या everyone. तो is there somebody at the door या is there someone at the door? तो बच्चे somebody at the door, because buddy means a person here. तो आप someone भी लेके जा सकते हो। Is nobody, वैसे actually all of the options could be correct, leaving option number D. Is nobody, is there nobody at the door? Is there somebody at the door? Is there someone at the door? या is there Everybody at the door. तो हम इस क्वेश्चन को कर देते हैं choose the odd one out. तो आपको क्या करना है, इसमें ऑड वन आउट को बाहर निकालना है। तो ऑड वन आउट में बच्चे हमारे पास ये तीनों ऑप्शन सही हो सकते हैं, सिर्फ ऑप्शन नंबर डी है जो नहीं लग सकता, तो ऑप्शन नंबर डी ही आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। Is there nobody at the door, is there somebody at the door, is there someone at the door, तीनों सही होंगे, लेकिन ऑड वन आउट है everybody, everybody at the door नहीं हो सकता, सुनने में बहुत अटपटा लगता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। Moving ahead to the last question of the evening बच्चों, measles dash a common disease among children. Measles क्या है? एक कॉमन डिजीज है अमंग बच्चे। मैंने आप लोगों को बताया था कि ये नेम ऑफ डिजीज है। नेम ऑफ डिजीज का मतलब क्या है कि ये बच्चे एक सिंगुलर सब्जेक्ट है। ये क्या है? ये एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, राइट। सिंगुलर सब्जेक्ट होने के कारण जो वर्ब होगा बच्चे वो भी सिंगुलर होगा, हेल्पिंग वर्ब। तो क्या लगेगा? Measles is a common disease among children. Option number B आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। और इसी के साथ बच्चे we are done with all the questions that we had for the day, and with this we are at the end of a very short yet an interesting topic that was in integrated grammar, जिसमें हमने बहुत सारे अलग-अलग grammar के सवालों को देखा। अब इसी के साथ बच्चे हमारी आज की क्लास यहीं पर खत्म हो जाती है। आई होप आप सब बच्चों को सब कुछ समझ में आया होगा। अगर फिर भी बच्चों आप लोगों के दिमाग में कोई डाउट है तो आप लोगों को पता है कि आप लोगों का कमेंट बॉक्स जिंदाबाद, आप लोगों के जो भी डाउट्स है आप अपने कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसका डीपीपी भी बच्चे आप एक बार जरूर लगाइएगा। मैं Niharika would like to end today's class here itself and I'll meet you in the next class बच्चों। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Goodbye everyone.